नवश्कार मेरे पैरे देश्वासियों पुरा विश्व इस समय संकट के बहुत बड़े गंभीर दौर से गुजर रहा है आम तोर पर कभी जब कोई प्राकृतिक संकट आता है तो वो कुछ देशों या राज्यों तक ही सिमित रहता है लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब द्वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से है पिछले दो महने से हम दिरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भर्त्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रत्तेग भर्त बासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवश्यक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश वाश्यों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम्मिल करके अपने नरधारित लक्षों के तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश वाश्यों से 130 करोड देश वाश्यों से आप सब से कुछ मांगने आया हूं मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे प्यारे देश वाश्यों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुझा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिन्ता बढ़नी बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाईरस और उसका प्रभाव ज़्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में शुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए हैं हाला कि कुछ देश ऐसे भी है जिनों ने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा आइसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे एक सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश है और हम जैसे देश पर कोरोना का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवशक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज 130 करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने करतव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है सैयम और सैयम का तरीका क्या है बीड से बचना, घर से बाहर निकलने से बचना, आजकल जिसे सोशियल डिस्टंसिंग कहा जा रहा है, कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में, ये सोशियल डिस्टंसिंग ये बहुती ज़्यादा आवशक है और कारगर भी है, हमारा संकल्प और सहियम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में, बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है, और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक हैं, आपको कुछ नहीं होगा, आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे, सरकोपर जाते रहेंगे, और कॉरोना से बचे रहेंगे, मैं समझता हूँ, ये सोच सही नहीं है, ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को, अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे, इसलिए मेरा सभी देशवासियों से ये आगर हैं, कि आने वाले कुछ सब्ताह तक, जब बहुत जरूरी हो, तभी अपने घर से बाहर निकलें, जितना संभव हो सके, आप अपना काम, चाहे बिजनेस से जुड़ा हो, आफिस से जुड़ा हो, हो सके तो अपने घर से ही करें, जो सरकारी सेवंगों में हैं, अस्पताल से जुड़े हैं, जनप्रतिनी दी हैं, जो मिडिया कर्मी हैं, इनकी सक्रियता तो आवशक है, लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को, खुद को बाकी भीड़भार से, बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए, मेरा एक और आग्रह है, कि हमारे परिवार में, जो भी सीनियर सिटिजन्स हो, साट, पैंसर्ट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो, वो आने वाले कुछ सब्ता तक, घर से बाहर न निकलें, मैं फिर से आग्रह करता हूँ, साट, पैंसर्ट से उपर की आयू वाले, हमारे सभी परिवार के जन, घर से बाहर न निकलें, हो सकता है कि, वर्तमान पीडि, पुरानी कुछ बातों से परिचित नहीं होगी, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ, मैं जो जब छोटा था, उस समय हम अनुभाव करते थे, उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी, तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था, शिशे पर भी कागेज लगा दिया जाता था, लाइट बन रखी जाती थी, लोग राद भर चौकी करते थे, और युद्ध न न हो तो भी, साल में एक दो भार तो, वहाँ के जो नगरपाली काई होती थी, वो जागुरू को करके, ये ब्लेक आउट का दिल भी करवाती थी, लोगों का आदत बनी रहें इसके इसके लिए प्रयास करती थी, और इसलिए मैं आज, प्रतेग देशवासी से, एक और समर्थन माँग रहा हूँ, ये हैं, जनता कर्फ्यू, जनता कर्फ्यू यानि, जनता के लिए, जनता द्वारा, खुद पर लगाया गया कर्फ्यू, इस रभिबार, यानि, दो दिन के बाद, 22 मार्च को, 22 मार्च रभिबार को, सुबे 7 बजे से, रात 9 बजे तक, सभी देशवास्यों को, जनता कर्फ्यू का, पानन करना है, इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान, कोई भी नागरीक, गरों से बाहर न निकले, न सड़क पे जाएं, न महले में या सोसाइटी में एकट्रे हो, अपने घरों में ही रहें, हाँ, जो आवशक सेवां से जुड़े हुए हैं, उनको तो जाना ही पड़ेगा, जो कि उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है, लेकिन एक नागरीक के नाते, न हम जाएं और हम देखने के लिए भी न जाएं, साथियों 22 मार्च को हमारा ये प्रयास, हमारे आत्मसईयम, देश हित्मे करतेवे पालन के संकल्प का, एक मजबूत प्रतीक होगा, 22 मार्च को जनता कर्फ्यू की सफलता, इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे, मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा, कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें, हमारे देश में कई संगठन है, NCC है, NSS है, कई वा संगठन है, Civil Society है, खेलकुत के संगठन है, कई प्रकार के संगठन है, धार्मिक संगठन है, सामाजिक संगठन है, सब कोई, सब से मैं अनुरूद करूँगा, कि अभी से लेकर, रविबार तक, इस जनता कर्फ्यू का संदेश, लोगों तक पहुँचाएं, लोगों को जागरुख करें, आप ये भी कर सकते हर दिन, दस नए लोगों को फोन करके, आप इस वैश्विक महामारी के समद में, नागरिक को करने वाले काम, जनता कर्फ्यू की बात, उनको समझाएं, उनको बताएं, मेरे प्यारे देश्वासियों, ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे, हमारे लिए भारत के लिए, एक कसोटी की तरह होगा, ये कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के खिड़ाब, लड़ाएं के लिए, भारत कितना तयार है, ये देखने और परेखने का भी समय है, आपके इन प्रयासों के बीच, जनता कर्फ्यू के दिन, 22 मार्च को, रविवार को ही, मैं आपसे एक और सहीयोग चाहता हूं, साथियों, पिछले दो महनों से, लाखों लोग, अस्पतालों में, एरपोर्ट पर, दप्तरों में, सहर की गलियों में, दिन रात काम में जुटे हुए हैं, चाहे डॉक्टर हो, नर्सीज हो, हस्पिटल का स्टाफ हो, सफाई करने वाले हमारे भाई बेहन हो, एरलाइन्स के करमचारी हो, सरकारी करमचारी हो, पुलिस करमी हो, मीडिया करमी हो, रेलिवे, बस, आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो, होम डिलिवरी करने वाले लोग हो, ये लोग, अपनी परवान न करते हुए, दूसरों की सेवा में लगे हुए हैं, आज की परिस्थितियां देखें, तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकती, आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं, बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं, हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं, ये अपने आप में राष्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ती बनकर के खड़े हैं, देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का, संगठनों का, कृतग्या है, मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रभिवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें, और दन्यवाद अर्पित करने का तरीका भी देश के एक-एक व्यक्ति को जोड़ सकता है, रभिवार को, यहने जन्ता करिफ्यू के दीन, शाम को ठिक पांच बजे, हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर, या बालकनी में, या खीडकियों के सामने खड़े होकर, पांच मिनिट तक रभिवार को, शाम को, पांच बजे, पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करेंगे, और आभार कैसे व्यक्त करेंगे? ताली बजा करके, थाली बजा करके, गंटी बजा करके, हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता भेक्त करे उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करे पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को 5 बजे सायरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देश वास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे होस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी होस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे पैरामेडिकल स्टाप को इस माहमारी के लिए प्रात्फिक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवाश्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सर्जरी जो बहुत आवशक न हो ऐसी सर्जरी उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दे साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ ववस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकनॉमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैसला लिया है ये टास्क फोर्स सारे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकड भविश में फैसले लेगी ये टास्क फोर्स ये भी सुनिश्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाए उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी ख्षती पहुँचाय दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आएवर्क से भी आगर है कि अगर संबव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दप्तर न आप आएं आपके घर न आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संबेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखेगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूं कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईया जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं ये सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान संग्रह करने की होड न लगाए आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान रुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग ये कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने ये जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवयों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूं कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईया भी आती है आशंकाओं और अफ़ाओं का वातावरन भी प्यता होता है कई बार एक नागरिक के तोर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी तिति में सारे देश वासियों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने के भी आवशक्ता है साथ यो हमें अब भी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्रात्विक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है ये आवश्विक है कि वैश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे पैरे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का पर्व आ रहा है ये शक्ति उपासना का पर्व है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आगरह करूँगा जनता कर्व्यू के लिए मैं आगरह करूँगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद